जय हिंद दोस्तों, 23 जनवरी 2022 को आज UPTET का पेपर हुआ और ये पेपर देखने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे कि किस 2022 में ये जो पेपर हुआ है इसके 70% से ज्यादा, 50 से 70% के वो क्वेश्चन हैं जो 2017 से रिपीट है। ये क्यों कह रहा हूं, क्योंकि एक क्वेश्चन दिखाता हूं दोस्तों कि किस प्रकार से उन्हीं क्वेश्चंस को दोबारा पूछ दिया गया और आप यकीन मानेंगे, ताज्जुब हो जाएंगे कि जिस बेवकूफ ने भी ये पेपर सेट किया है उसे इतनी भी अकल नहीं कि अगर वो 2017 के क्वेश्चंस दे रहा है तो कम से कम सीरियल नंबर तो चेंज कर लेता। सीरियल, सेम सीरियल नंबर के साथ लगातार क्वेश्चंस को उठा के डाल दिया गया। और अगर इत्तेफाक, मैं पहले क्वेश्चन देख लिए फिर मैं बात करूंगा, पहले क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आज ते-, 23 जनवरी को जो पेपर आया था उसमें क्वेश्चन देखिए, 23 जनवरी के इस पेपर सेट में क्वेश्चन नंबर 2 देखिए ध्यान से, देखिए क्या था, बालकों के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक। और एज इट इज 2017 का ये क्वेश्चन पेपर देखिए और क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, एज इट इज बच्चों के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाला कारक, विकल्प भी वही, सवाल भी वही। और वहां से क्वेश्चन नंबर 2 के बाद 3 पर आइए और इस पेपर में क्वेश्चन नंबर 5 के बाद क्वेश्चन नंबर 6 पे आइए, वहां पे क्वेश्चन नंबर 3 में सवाल पूछा गया था निम्नलिखित में कौन सा शारीरिक विकास का एक प्रमुख नियम है, और इस किताब में सेम निम्न में से कौन सी शारीरिक विकास का प्रमुख नियम है। आप ताज्जुब करेंगे, एज इट इज दोस्तों सीरियल वाइज भी चेंज नहीं हुआ, कैसे पेपर को कॉपी कर दिया गया है, कैसे पेपर को सेट किया गया है। आप इस पेपर में क्वेश्चन नंबर 4 देखिए और 2017 के क्वेश्चन नंबर में सीरियल वाइज देखिए, यहां पे देखिए आप 5 6 7 8, वहां पे देखिए 2 3 4 5, serial wise as it is question. यहां पे देखिए निम्नलिखित में से आ, विकास का सिद्धांत नहीं है, यहां भी वही सवाल। आगे देखिए विकास की परिमाण स्वरूप निम्न विशेषताएं और नवीन योग्यताओं पर प्रकट होती है, यह कथन किसने दिया था? सेम एज इट इज सवाल पूछा जा रहा है। इतना बकवास पेपर सेट किया गया है, इतना बकवास पेपर सेट किया गया है, यकीन मानिए जिम्मेदार से पूछना चाहिए, सरकार को, सरकार के प्रशासन को, उनके मंत्रियों को पूछना चाहिए कि भैया भांग पी के पेपर सेट कर रहे थे या तुम्हारी किसी इंस्टीट्यूट से सेटिंग है। 2017 के पेपर ही आप सवाल पूछ रहे हैं, 50 से 60 70% आप सवाल इसी को रिपीट कर दे रहे हैं। जरा सोचिए कि पेपर लीक करना कितना आसान था। आपको ना फोटो खींचने की जरूरत है, ना आपको कहीं मेल करने की जरूरत है, सीधा एक फोन घुमा के कहना है कि अपने ट्यूशन के बच्चों को 2017 के क्वेश्चन पढ़ा देना, पास हो गए। आप जिंदगी भर पढ़िए, पूरे साल मेहनत करके previous year question, important question और फलाना ढिमकाना प्रश्न पढ़िए, और कोई एक फोन घुमा के कह देता है कि 2017 के पेपर पढ़ा दो अपने बच्चों को, नंबर लेके चले जाएंगे। और मैं क्वेश्चन दिखाता हूं दोस्तों, 2022 में जो प्रश्न हुआ ना, सीडीपी की बात करें, अगर आप बाल विकास की बात करें तो 30 में से 15 क्वेश्चन एज इट इज। इन मैं यार कौन सा पेपर आपने सेट किया था कि 30 में से 15 क्वेश्चन मात्र इस दो पन्ने में आया है 2017 के दो पन्ने में। और ये सीडीपी की बात कर रहा हूं मैं, केवल चाइल्ड डेवलपमेंट की बात कर रहा हूं। संस्कृत, आप, आप चाइल्ड डेवलपमेंट के कुछ और क्वेश्चन देखिए, फिर मैं चलते हैं संस्कृत पे, फिर चलते हैं हिंदी के पेपर पे। चाइल्ड डेवलपमेंट के कुछ और क्वेश्चन देखिए, पहले कुछ क्वेश्चन देखिए दोस्तों। आप इस पेपर में 14 नंबर क्वेश्चन देखिए, तो 14 नंबर क्वेश्चन आपको दिखेगा 12 से 16 वर्ष के बच्चों के लिए के लिए हिंदी में डॉक्टर एस जलोटा ने कौन सा परीक्षण दिया था। और 2017 में क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, वहां पे क्वेश्चन नंबर 15 देखिए और यहां पे क्वेश्चन नंबर 13 देखिए, बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत के प्रतिपादन किसने किया था। भर भर के सारे क्वेश्चन तो ही यहीं से पूछे गए हैं। और मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूं, यहां पे क्वेश्चन पूछा गया था कि क्रियात्मक, ये पेपर ऐसा है ना कि आंख बंद करके अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बुक कह के जहां पे उंगली रख देंगे ना, ये पेपर वहां से आया। 2017 के इस प्रकार से पेपर सेट किया गया। चलिए हिंदी की बात कर लेते हैं। हिंदी में अगर आप आएंगे तो जरा सोचिए कि ये कैसे इत्तेफाक हो सकता है। आप कैसे कह सकते हैं कि ये इत्तेफाक है कि जो गद्यांश जो गद्यांश पूछा गया था 2017 में, वही गद्यांश 2022 में भी पूछा गया। 2017 से सीडीपी के 30 में से 15 प्रश्न मिल रहे हैं यहाँ पे। हिंदी का जो गद्यांश पूछा गया है वही हिंदी का गद्यांश 2022 में भी पूछा गया है। और केवल बात हिंदी की नहीं है, पेपर देखिए, हिंदी का पहले प्रश्न देखिए फिर चलेंगे संस्कृत पे। हिंदी का आप प्रश्न पेपर देखिए, हिंदी में यही गद्यांश पूछा गया था कि आदमी आर्य घुमक्कड़ ही थे, यहाँ ये वहां, यहां से वहां घूम घूमते रहते थे। और ये प्रश्न देखिए, और यही प्रश्न देखिए प्रश्न में 2022 के क्वेश्चन में आया। और बात हिंदी की नहीं है, आइए चलते हैं संस्कृत पे। संस्कृत पे आइए दोस्तों, संस्कृत में देखिए जो गद्यांश पूछा गया था, कौन सा कोई इंसिडेंस है भैया कि हिंदी के भी गद्यांश मिल रहे हैं, संस्कृत के भी गद्यांश मिल रहे हैं, 2017 के ही, और 2017 के सीडीपी के भी क्वेश्चन मिल रहे हैं, 2017 के मैथ के भी क्वेश्चन मिल रहे हैं। संस्कृत का ये जो गद्यांश पूछा गया था सेम एज इट इज ये 2017 में भी। क्या पेपर सेट कर दिए भैया, कौन सा, किसने पेपर सेट कर दिया ये? क्या नहीं मानोगे? इतने कोइंसिडेंस होते हैं। क्या तुम अभी भी मानते हो कि ये सारी चीजें फ्रॉड नहीं है? कौन जवाब देगा इस पे, कौन पूछेगा, कौन बात करेगा? विपक्षी पार्टी पूछेगी, सरकार में रहे मंत्री पूछने पे कोई नहीं पूछने वाला। बेवकूफ है हम लोग, अगर हम पढ़ने पढ़ाने की बात करते हैं ना आज के जमाने में, बेवकूफ हैं हम लोग, ये देख लो। ठीक है, अफसोस करो या ना करो, दर्द हो या ना हो, लेकिन तकलीफ होती है भैया जब आप पूरे साल मेहनत करके पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं और बाद में पता चलता है कि कोई बंदा दो पन्ना पढ़ के पूरे प्रश्न को हल कर दे रहा है, आप पूरी किताब पढ़ के जाके दुआएं मांग रहे हैं। सोचो कितना आसान था ये पेपर लीक करना कि 2017 के ही सारे क्वेश्चंस आप रिपीट कर दे रहे हैं। ऐसे पेपर सेट होता है, ऐसे परीक्षाएं कराई जाती हैं। एक लाखों लाखों आबादी, 20-20 लाख जहां पे बच्चे एग्जाम दे रहे हैं और वो एग्जाम जो पहले ही पोस्टपोन हो चुका है उसके बाद दोबारा एग्जाम करा रहे हैं। इतनी घटियापन, इतने बेकार सिस्टम, ये कौन सा पेपर कराया आप लोगों ने बताइए, कौन सा पेपर, किसने पेपर सेट किया? मुख्यमंत्री जी प्लीज आप पूछेंगे उन मंत्रियों से कि कैसा पेपर सेट किया है। शिक्षा मंत्री जी आप पूछेंगे कि क्या खा पी के पेपर सेट कर दिया भैया कि 2017 के क्वेश्चन ही आप दे दिए। क्या कैसे विश्वास दिलाएंगे विद्यार्थियों को कि इसमें फ्रॉड नहीं हुआ है? कितना आसान था, किसी कोचिंग वाले को फोन कर दो, करोड़ रुपए ले लो और फोन करके कह दो कि 2017 का क्वेश्चन उन्हें पढ़ा देना। 2017 के क्वेश्चन पढ़ा दिए, 50 से 60% क्वेश्चन रिपीट हो गए, वो बंदा टॉप कर गया। और जो बंदा पूरी साल मेहनत करके पूरी किताब पढ़ रहा है, भाड़ में गया वो। तो यही हाल है दोस्तों शिक्षा व्यवस्था का। मत पढ़िए, मैं मैं खुद मैं खुद कह रहा हूं, क्या करोगे पढ़ के भैया, क्या करोगे पढ़ के और क्या करोगे पढ़ा के? अगर अब भी आपको पढ़ना है पढ़िए, नहीं पढ़ना है मत पढ़िए, मत पढ़िए, सिंपल सी बात है, मत पढ़िए। ऐसी सरकार और ऐसी सिस्टम रहेंगी तो यही होगा।
जय हिंद, जय भारत दोस्तों। शेयर कर दो इस वीडियो को अगर चीज़ें समझ में आ रही हो, अगर चाहते हो कि ये बातें पहुंचे, सरकार पूछे, कम से कम उन जिम्मेदारों से पूछे कि ये कैसा पेपर सेट कर रही है और क्यों ऐसे सवाल उठ रहे हैं, तो उनसे एक बार शेयर कर दो इस वीडियो को। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।